सही मित्रों को जय सही मित्रों को जय माता रानी की। आज धूल का दिन है, आज रंगों की होली खेली जाती है दोस्तों। और सुबह जल्दी अर्ली इन द मॉर्निंग ये वीडियो बना रहा हूँ, थोड़ी देर में डाल दूँगा, घंटे दो घंटे में। और आज ज़्यादातर लोग होली नहीं खेलना पसंद कर रहे हैं आजकल। क्या हो रहा है ना कि घरों में बैठना पसंद कर रहे हैं, बाहर जाने कौन कैसा रंग डाल दे इस वजह से, और फिर कपड़े भी ख़राब नहीं करना चाहते थोड़े से, तो वो भी है। सही है, वो भी सही है भाई। कपड़े भी ऐसे आसानी से इतने महंगे बनते हैं इस समय। लेकिन दोस्तों, होली को एक आज के लिए, एक दिन के लिए, दो घंटे के, तीन घंटे के लिए तो दिल खोल करके अपने खेलिए, अपने मन खोल के खेलिए होली, बच्चों के संग, अड़ोस पड़ोस, मित्र यारों के संग, सबके संग, ठीक है ना। पुराने ज़माने की जैसी होलियाँ तो अब होती नहीं है, लेकिन फिर भी एक फॉर्मेलिटी कम से एक दो घंटे तो एंजॉय कर लो कम से कम, कि जी रहे क्या हमने होली मनाई थी, वाह वाह। गुजिया पापड़ खा लेना, कचौड़ी खा लेना, ठीक है ना। तो सभी को होली की धूल वाली, धूल धुलाई की बहुत बहुत शुभकामनाएं। और एंजॉय करो, आनंद करो, खूब मज़ा करो ज़िंदगी के। नमकीन खाओ, पापड़ खाओ, कचौड़ी खाओ, जलेबी खाओ, गुजिया खाओ, मठरी खाओ, पूड़ी खाओ, हलवा खाओ, खीर खाओ, ठीक है ना मित्रों। और नाना प्रकार की मिठाई खाओ, छप्पन भोग खाओ मेरी तरफ से तो आप, ठीक है ना। बस मेरे से मेरे से मत मांगना, मैं नहीं दूंगा। <laughs> दोस्तों मालूम है आपको, आराम बड़ी चीज़ है और मुंह ढक के सोइए। वैसे मैं आराम को ज़्यादा प्रेफरेंस दे देता हूँ, आराम को आराम कहता हूँ, लेकिन आराम बड़ी चीज़ है, मुंह ढक के सोइए, न इतकू देखिए न उतकू जोइए, ठीक है ना। अपने आराम से सोइए। कभी कभी मालूम है आपको सोने में भी बहुत मज़ा आता है। जब हम किसी रिलैक्स पोजीशन में होते हैं, हमें लगता है कि कोई आज टेंशन नहीं, काम धंधा नहीं है कुछ भी, आज कुछ है नहीं, तबीयत पानी भी सही होती है ना, तो आराम से आदमी बिस्तर पड़े पड़े फिर फिर क्या कि पुरानी चीज़ें सोचो और नई चीज़ें सोचो, कुछ भविष्य के बारे में, कुछ भूत काल निकल गया उसके बारे में, कुछ चीज़ें वर्तमान चल रहा है उसके बारे में सोचो, नाना प्रकार के विचार दिमाग में आते हैं, ठीक है ना, मज़ा आता है।
तो आँखें खोलने की ज़रूरत नहीं है, आँखें बंद करके सोचो, आँखें खोलने में दिक्कत होती है। आँखें खोल के विचार नहीं आते दिमाग में भाई। और दोस्तों मालूम है आपको, चलो इसी समय जब वीडियो बन ही रहा है तो मैं थोड़ा सा आपको एक ज्ञान जरा हटके दे देता हूँ। आपको मालूम है, जब हम एकदम रिलैक्स पोजीशन में होते हैं, जब हम एकदम से वैसी पोजीशन में होते हैं, शांति, दिमाग शांत होता है, काम एंड कूल, तो हमारा ध्यान बहुत अच्छा लगता है। तो ऐसे समय में ध्यान लगाना चाहिए। ध्यान की कुछ दस ग्यारह ऐसी अवस्थाएँ हैं जहाँ पर ध्यान बहुत जोर का लगता है और ध्यान बहुत महत्वपूर्ण भी है दोस्तों। अगर आपका ध्यान लग गया है, पक्का होने लग गया है, प्रगाढ़ लग गया है, आपका मन, आपके, आपका मन जो मन है आपका, जो आपके मस्तिष्क के हिसाब से चल रहा है, आप, आपके सूक्ष्म शरीर के हिसाब से चल रहा है, मतलब जैसा हम ध्यान लगा रहे हैं वही हमें इमेजिन में प्रकट हो रहा है, ठीक है। तो ये बहुत बड़ी चीज़ है। ध्यान को कभी एक दिन में सिद्ध नहीं किया जा सकता। ध्यान उनका बहुत पक्का सिद्ध होता है जिनका चंद्रमा उच्च अच्छा हो, उच्च हो, जिनका मंगल मध्यम हो, जिनका शनि अच्छा हो, जिनका केतु राहु अच्छे हो। ध्यान उनके भटकते हैं जिनका चंद्रमा खराब हो, जिनका शुक्र बहुत उच्च हो, शुक्र के संग मंगल हो, बुध हो, चंद्रमा हो, ठीक है ना, तो यहाँ ध्यान भटकता है। चंद्रमा के संग शनि हो तो यह ध्यान बिगड़ता है। कुंडली के किसी भी भाव में ध्यान का क्षेत्र ऐसा है, अगर आपको ध्यान लगाना भी आता है और आपको मंत्रों की भी जानकारी है या फिर आपके गुरु की कृपा से मिल रही है, तो आप बहुत जल्दी इस क्षेत्र में आगे निकल जाएंगे, गारंटेड। क्योंकि ध्यान एक ऐसी चीज़ है जो उस मंत्र को सौ गुना गति देता है। आपको मालूम है, अगर हमने जो चेतना में मंत्र किया है, मतलब वो सौ बार में जो कर रहे हैं हम, आँख बंद करके भगवान के श्रद्धा भाव से ध्यान लगा करके, और जो मंत्र हम पूर्ण ध्यान में कर रहे हैं, ध्यान में बैठ करके उस मंत्र का मन ही मन मनन चल रहा है, जप चल रहा है। तो जो मन ही मन में जब चल रहा है, मन चल रहा है तो वो एक माला और चेतन मतलब संसार में रहते हुए, सांसारिक चीज़ें देखते, समझते हुए जो ध्यान करते हैं, वो सौ माला बराबर है। मतलब ध्यान की एक माला और वैसे सामान्य में सौ माला बराबर होती है। इतना अंतर आ जाता समझ लीजिए। मैंने भी अपना ध्यान कैसे मज़बूत किया था, मैं आपको कुछ चीज़ें बता रहा हूँ, जो प्रैक्टिकल मेरी नॉलेज या अनुभव है, मैं आपको दे रहा हूँ। मैंने कोई बड़ी विशेष तरीके से ध्यान नहीं किया था। शुरुआत बहुत नॉर्मल तरीके से हुई थी। मैं छत पे गर्मियों के दिन से शुरू मैंने ध्यान किया था तो मुझे अभी तक ध्यान है कि दोस्तों पहले थोड़ा सा वो कर दूँ कि अब तो लोग घरों में रहते हैं, एसी में सोते हैं, बाहर नहीं निकलते, लेकिन पहले ज़्यादातर अमूमन लोग मथुरा हुआ, जो छोटे शहर हुए, उनमें सब में छत पर सोते थे। छत पर पानी डाला गर्मियों में और बिस्तर लगाए, गद्दे लगाए, पलंग जब जो फोल्डिंग पलंग डाले और छत पे सो जाते थे, ठीक है। तो मैं रात में छत पे जब मैं दस बजे, ग्यारह बजे सब जब सो जाते थे सब आसपास के तो मैं बैठ जाता था। और मेरे जो पुरानी जो पुराना घर था, जो छत थी, उस पे से यमुना किनारा दिखता है साफ। तो वहाँ एक टावर लगा हुआ था, ठीक है। टावर के नीचे एक मकान बना हुआ था। ये कम से कम आपको जो चीज़ बता रहा हूँ ना दोस्तों, ये कम से कम पाँच से आठ किलोमीटर दूर की बता रहा हूँ मैं आपको। मेरी मुझसे जो डिस्टेंस उसकी रही है बहुत ज़्यादा हो गई, देखने में भी नहीं आएगा। हम्म। टावर बना हुआ था, इतना सा टावर दिखता था वो, कम से कम वो होगा सौ दो सौ फुट का टावर, तो इतना सा दिखता था वो। और उसके नीचे एक मकान बना हुआ था। उस मकान के सामने एक बहुत बड़ा जो सरकारी लैंप होता है, बड़ा वो बड़ा जो हाईवे पे लगा रहता है, वो लगा हुआ था, तेज फोकस वाला। और नीचे से दूसरे शहर के लिए रोड यमुना पार पे जा रही थी, जिसको कहते हैं लक्ष्मी नगर रोड, जिससे हम हाथरस वगैरह का, कानपुर वगैरह, अलीगढ़ वगैरह जाते हैं वो रोड। तो उसको मैं बड़ी गौर से देखा करता था, बड़े गौर से। उसके नीचे आसपास उसके एक कोल्ड स्टोरेज था, बहुत बड़ा। कोल्ड स्टोरेज तो बहुत बड़े होते हैं, दूर से दिख जाते हैं। और उस समय मकान ज़्यादा ऊँचे नहीं थे। मेरा मकान जो जिस पे मैं, जहाँ मैं मुढेरी पे बैठता था, वो तीसरी मंजिल पे था, वो तीसरी मंजिल में बैठता था। उसमें भी मुढेर पर चढ़ करके ऊपर, उसकी मुढेरी होती है ना जो उसकी, उस पर बैठ के, तो मुझे क्लियर नीचे दिखते थे।
ध्यान लगते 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 ऐसा लगने लग गया दोस्तों कि वो जो बल्ब था, जो बहुत बड़ा फोकस था, लैंप था, वो मुझे धीरे धीरे बड़ा होता जा रहा था, धीरे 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 कुछ दिनों के बाद और बड़ा हो गया। ठीक है, और फिर मुझे ये भी दिखने लगा कि जहाँ पर वो लैंप पोस्ट रखा है, लग रहा है, वहाँ के उसके नीचे एक मकान बना हुआ है, एक एक मकान है उसके नीचे। मकान में खिड़की दिखती, दिखने लग गई और टावर बड़ा साफ़ स्पष्ट टावर अंधेरे में रात में भी दिखने लग गया। और रोशनी यूँ करती थी, बड़े बड़ी होती थी, फिर बंद हो जाती थी, फिर बड़ी होती थी, फिर बंद हो जाती थी, फिर बड़ी होती थी, बंद हो जाती थी। कुछ महीने, डेढ़ महीने ये करने के बाद अभ्यास इतना मुझे काफ़ी काफ़ी स्पष्ट दिखने लग गया था उस समय वो चीज़। मतलब वो मैं मैं उसको इस ज़्यादा बड़े रूप में देख पा रहा था, स्पष्ट रूप में। तो यमुना किनारे एक दिन हमारा जाना हुआ उसी रोड पर। वहाँ से मैंने शहर देखा अपना, उसी रोड पर खड़े होकर के मैंने उसी दिशा में देखा जिस समय दिशा में हमारा शहर है, छत है हमारी। बहुत सारे मकान बने हुए थे। अब इतनी डिस्टेंस से सब पाँच छः किलोमीटर की डिस्टेंस से मकान देखना असंभव है। मगर एक मार्ग था वहाँ पर, वहाँ मार्ग था कि वहाँ पर एक चार टावर एक साथ खड़े हुए हैं, चार टावर एक साथ खड़े हुए हैं और वो है सुख संचारक कंपनी के। तो उन टावरों के नीचे ही मकान मकान उन टावरों के सीध में ही, नीचे तो नहीं, करीब वो भी टावर भी कम से कम तीन, दो सौ, तीन सौ गज पर है, तो उस मकान के सीध में ही हमारा मकान था। तब मैंने जस्ट अंदाज़ा लगाया कि वहाँ पर है, ठीक है सर। तो वहाँ पर देखा, वो वास्तव में वहाँ पर वो मैं जो मकान बड़ा देखता था वो मकान था वहाँ पर, खाली पड़ा हुआ बना, बनता, बन रहा था। वो टावर तो बहुत ऊँचा था, टावर तो डेढ़ सौ, दो सौ फुट ऊँचा था, देखा मैंने। वो लैंप भी था, वो तीस पैंतीस फुट, तीस तीस पच्चीस तीस फुट ऊँचा था, तो वो देखना आसान था उसको। तो तो मैंने देखा जो चीज़ें मुझे दिखती थी वहाँ से ध्यान में लगाने पर, गहरे ध्यान में वो देखने पर सामने एक अटक, तो वो चीज़ें सारी अचूक निकली। उसके बाद वो ध्यान बंद हो गया, बरसाती, बरसात का मौसम शुरू हो गया गर्मियों में फिर। तो फिर नीचे कमरे में एक कागज़ लेकर के और एक स्केच पेन लेकर के काले कलर की, उसमें एक छोटा सा बिंदु सुई की नोक जैसा बना करके, उसके आसपास एक लाल कलर के गोला बना करके, उसके ऊपर एक हरे कलर का स्केच से गोला बना करके बड़ा, और फिर मैंने ध्यान लगाना शुरू किया।
ध्यान में मैंने मैंने ये देखा कि मैंने पहले सोचा कि काला बिंदु गायब हो जाए, वो होने लग गया। फिर मैंने सोचा ला, लाल बिंदु गाना गायब होने वो सोच वो होने लग गया। फिर मैंने सोचा हरा बिंदु गायब होने लग गया, तो केवल काला बिंदु रह गया लास्ट में। वो भी मैं गौर से देखता था तब। और आसपास की सारी ध्वनियाँ बंद हो गई अपने आप, कान में कोलाहल बंद हो गया। इस समय पर मैंने जो भी साधना की, इस समय पर मैंने जो भी मतलब मंत्र उठाया था वो सफल रहे थे, उनके सबके बहुत अच्छे परिणाम आए थे, क्योंकि उस समय ध्यान बहुत प्रबल था। तो ध्यान का मैंने ये आजमाया कि ध्यान बहुत प्रबल होता है। मैंने दीपक पे भी ध्यान किया, ध्यान रखिएगा, मैंने दीपक जला करके उस पर भी दीपक त्राटक भी किया है और मैंने मोमबत्ती पर भी किया है त्राटक। मैंने चंद्रमा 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 जी पर भी किया है और मैंने सूर्य नारायण पर भी किया है। सबसे ज़्यादा जो तकलीफ या फिर जो कठिन होता है वो सूर्य नारायण वाला ध्यान होता है। ध्यान को कभी भी, जब हम ध्यान लगा रहे हैं तो ध्यान को कभी भी बीच में नहीं छोड़ना चाहिए। अगर आपने उसका समय तय कर रखा है तो उतना करके छोड़िए उसको। अगर कोई आवाज़ भी दे रहा है या कुछ बुला भी रहा है तो उसको जो देने वाला आवाज़ है उसको समझा दीजिए कि अभी मैं दस मिनट में उठूँगा। ध्यान बीच में छोड़ के एकदम से उठ जाने से क्या है, ध्यान की लय हमेशा के लिए भंग होने का खतरा रहता है, क्योंकि ये एक लिंक होता है। जैसे जैसे हम गहन ध्यान करते हैं वैसे वैसे हमारी ऊर्जा होती है जो हमारी जो ब्रह्मांड के तरंग के संग ऊपर की तरफ उठती चली जाती है, धीरे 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 धीरे। और यदि हम उसके साथ मंत्र जाप भी कर रहे हैं तो ऊर्जा उठने का तरीका क्या होता है और किस तरह जाती है। देखिए ये तो जा रही है ऊर्जा सीधी है ना, उठ रही है जो मैंने बताया अभी, और ये उसके उसके आसपास ये मंत्र जा रहा है, उसको घूमता हुआ उसकी ऊर्जा के फेरे लेता हुआ, ये होता है दोस्तों, ऐसे चलता है मंत्र। और दोनों का सामंजस्य होता है, क्योंकि दोनों बहुत तगड़ी मतलब क्रिया करते हुए जा रहे हैं दोनों, तो उनका वेग भी ज़्यादा होता है, उनके उनकी उसका जो लिंक है टूटने का खतरा भी कम होता है। आपने देखा होगा सरिया सरिया बनी हुई होती हैं, जो लोहे की सरिया होती हैं मकानों में लगती हैं, तो उसमें बगल में जो मोटी सरिया होती है उसमें एक अलग से वो पड़ा हुआ था बल। वो क्यों होता मालूम? वो बहुत मजबूत करने के लिए, उसको लचक लचक लाने के लिए, जंप लाने के लिए, उस वो टूट नहीं सकती वो जल्दी। इसी तरह मंत्र का और क्रिया ध्यान का संयोजन बन जाता है। अब इसमें भी मैं आपको एक और चीज़ बताता हूँ जो अलग है, थोड़ा सा अद्भुत भी है और ताकतवर भी है।
ध्यान के ज़रिए ही सच्चिदानंद की मतलब समाधि, ध्यान धारणा और समाधि की अवस्था में पहुँचा जा सकता है। केवल मंत्र के ज़रिए नहीं पहुँचा जा सकता, ये सत्य है, अकाट्य सत्य, इसमें कोई दो राय नहीं है। ध्यान धारणा समाधि तीन जगह हो सकती है। एक सामान्य क्रियाओं में जो हम ध्यान लगाते हैं, और एक उच्च स्तर की तांत्रिक क्रियाओं में, जैसे भैरवी क्रिया हुई और वाम मार्ग की क्रिया हुई, काम कला काली, मंत्र प्रयोग, ये सब में ध्यान और मंत्र दोनों अपनी पूर्णता की पूर्णता की ताकत के साथ चलते हैं, लेकिन करने वाले नहीं हैं। और बिरले ही भाग्यशाली या सौभाग्यशाली होते हैं जो उसमें सफल होते हैं, या जिनको ये भगवान के द्वारा, गुरु के द्वारा जो क्रियाएँ मिलती हैं। एक होती है समाधि की अवस्था। हाँ, समाधि की जो क्रिया हो, समाधि का जो ध्यान होता है दोस्तों, वो स्थिर ध्यान होता है। मन को एकदम रोकने के लिए होता है, मन की गति को थामने के लिए होता है, मन की गति में स्थिरता लाने के लिए होता है, क्योंकि समाधि स्थिर होती है। समाधि दोनों चीज़ों की लगती है, हमेशा ध्यान रखना, मन की और इस जड़ शरीर की। चेतन मन है और जड़ है शरीर, तो दोनों की समाधि लगती है। एक की समाधि अगर आपने शरीर जड़ शरीर की समाधि लगा ली और मन चंचल चल रहा है, तो वो समाधि ना हो करके वो आपके लिए और आपदा का कारण बनेगी। तो ये भी चीज़ ध्यान रखना। जब आप समाधि की अवस्था में होते हैं और मन भी स्थिर हो जाता है, तो आपको अंदर से एक अलौकिक आनंद की प्राप्ति होती है, अपने आप ही ऑटोमेटिक, जिसको यहाँ वर्णन वर्णित नहीं किया जा सकता है। आपने कभी देखा होगा, महीनों से, सालों से, दशकों से किसी व्यक्ति के मन में ये मतलब भावना रहती है, ये बहुत प्रबल भावना रहती है कि मैं फलाने फलाने मंदिर में जाऊँ, मैं जगन्नाथपुरी जाऊँ, मैं दतिया जाऊँ, मैं ज्वाला देवी जाऊँ, मैं नगरकोट जाऊँ, मैं मनसा देवी जाऊँ, मैं वैष्णो देवी जाऊँ, जहाँ भी उस, उसका मन बहुत ज़्यादा कर रहा होता है। कोई पर्टिकुलर एक जगह जाने के लिए वो उसको बहुत मानता है देवता को, और वहाँ जाने के लिए उसका मन व्याकुल रहता है। और जब और जब उसको जीवन में मौका लगता है वो वहाँ पर जाता है तो भाव में, प्रेम में, श्रद्धा में, समर्पण में उसके भयंकर तरीके से आँसू निकल जाते देवता के देखते ही। वो आनंद अंदर से ही आता है, वो आनंद, वो अंदर, वो वो चीज़ें अंदर से ही आती हैं एकदम से निकल करके, क्योंकि वो खुद तो रोना नहीं चाहता। तो इतना वेग आ जाता है भाव का, तो वो उसको साक्षात सामने खड़े दिखते हैं। यदि आपने सच्ची निष्काम भक्ति की होगी तो आप इस चीज़ को समझ पाएँगे, बहुत आसानी समझ पाएँगे। बजाय आपने केवल मंत्र का साधना या क्रिया क्रिया साधना किसी लक्ष्य के लिए, भौतिक लक्ष्य के लिए की होगी अपने संसारिक, तो आप इसे नहीं समझ पाएँगे। तो जी आपके आपके जी अभी आपके लिए अभी दूर की कौड़ी है जी आपके लिए कि वो कौन सा भाव होता है, वो कैसा भाव होता है। क्योंकि मैंने इस प्रकार की भक्ति मैंने भक्ति मैंने ज़्यादातर नहीं, एक अंश मात्र बगलामुखी हनुमान जी की की है, तो मुझे मालूम है ये सब चीज़ें हैं। चलिए मित्रों, आप एंजॉय कीजिए, आपको थोड़ी सी ध्यान धारणा समाधि का अनुभव दे दिया। और जो मेरे नए साधक मित्र हैं, जो मेरे मंत्रों को फॉलो कर रहे हैं, चल रहे हैं, उनको एक अवस्था बताता हूँ समाधि के लिए। बिल्कुल स्थिर, बिल्कुल स्थिर बैठ जाइए, एकदम स्थिर, सीधे अपने सामने सुखासन में। और सुखासन में बैठने के बाद या तो किसी वस्तु विशेष को सामने रख लीजिए। अगर यदि आप बिल्कुल एकाग्र कमरे में हैं, एक एकांत में हैं, तो वस्तु रख लीजिए और उसको निहारिए। अब वो कोई भी चीज़ हो सकती है, लेकिन वो होगी छोटी और आपसे डेढ़ से दो फुट की दूरी पर ही होगी और आके आपकी आँखों के सामने की ऊंचाई पर ही होगी वो। भले उसको कुर्सी पर रख सकते हैं, दीवार पर चिपका सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। ये पहला पहला नियम है।
दूसरा, फिर ध्यान लगाइए आँखों, नाक पर या नाक के ऊपर, अग्रभाग पर, यहाँ देखने की कोशिश करिए, ठीक है। और जब लगे कि दर्द होने लग जाए आँखों में तो ऐसे छोड़ दीजिए, रोक दीजिए। रोज ऐसा करिए दो तीन बार कम से कम, दो तीन बार वो और दो तीन बार जी। फिर आपको ध्यान लगाना है ब्रह्मांड में, लेकिन कैसे, पहले बाहर से ही हो, देख लीजिए, और फिर अंदर से, अंदर से देखना है, ठीक है ना। तो इससे ध्यान, एकाग्रता, मन पर नियंत्रण बढ़ेगा आपका। दोस्तों लोग पूरा आपको नहीं बता पाते या फिर उन पर अभाव रहता है या बताना भी नहीं चाहते हैं कि ये सारी चीज़ें मिल करके तब जा कर के आगे चलती हैं। हमारी बहुत सारी विद्याएँ लुप्त हो गई, बहुत सारे ग्रंथ ख़त्म हो गए। गुरु हुए, गुरु उस उन ज्ञान उस ज्ञान को लेकर के चले गए और ऐसे चले गए कि उसका कभी कोई वो नहीं रहा। आज भी कुछ विद्याएँ ऐसी हैं दोस्तों जिसके भारतवर्ष में शायद गिने चुने एक दो व्यक्ति होंगे जिसको जानते होंगे। मैं एक एक बहुत बुजुर्ग महिला का आपको किस्सा बता रहा हूँ, देखिए कैसा होता है, आदमी विद्या लेके मर जाता है। उस बुजुर्ग महिला के पास कोई रोगी जाता है और उसको होता है आधा सीसी का भयंकर दर्द, जिसको डॉक्टर उसको सही नहीं कर पाए, बहुत बढ़िया बढ़िया डॉक्टर से इलाज कराने के बावजूद नहीं कर पाए। उस महिला का ये सुनने में आया कि वो उसको दो मिनट में सही कर देती है, हमेशा के लिए परमानेंट। और जाने क्या विद्या है उसके पास। वो मट्टी लेती है, राख लेती है या भभूति लेती है और उसको सिर पे सात बार यूँ करके करती है, सिर पे मंत्र पढ़ते हुए, शायद मेरे ख्याल से एक दो मंत्र पढ़ती होगी मन ही मन में, खत्म। उसी दिन से धीमा शुरू होते होते बिल्कुल खत्म थोड़े दिन में ही, और कभी नहीं होता, फिर कभी नहीं होता। कोई कोई ऐसा नहीं मिला जिसने बताया हो कभी नहीं होता है, ठीक है। ये अज्ञात महिला, मतलब अज्ञात क्यों कि उसने ना तो फेमस है वो, वही वो, वो मर गई। पता हमें भी तब चला जब हमारा एक बहुत करीबी रिश्तेदार उसके पास गया था और उसने भी यही बताया कि साहब उसके बाद कभी ज़िंदगी में मुझे नहीं हुआ। तो हमें पता चला, बहुत सिंपल नॉर्मल ज़िंदगी जीने वाली।
और ऐसी ऐसी चीज़ें लोगों के पास थी, लेके चले गए। बहुत कहा लोगों ने, हमें सिखा दो, हमें सिखा दो। नहीं, उसने उसने साफ़ कह दिया, ये विद्या मेरे साथ ही जाएगी। साफ़ कह दिया उसने, नहीं सिखाया उसने किसी को भी। अब किसी को ज़बरदस्ती से सीख, सिखा, सीख नहीं सकते इस चीज़ों को तो ऐसी ऐसी चीज़ें मतलब देखने में आई हैं। आपको मालूम है, एक बार किसी व्यक्ति को उस समय दवाइयाँ ज़्यादा नहीं थी, मकड़, मकड़ी फैल गई, मकड़ी मकड़ी पूरी मतलब चेहरे पे, शरीर पे हो गई। तो तरह तरह के ट्यूब लगा लिए, तरह तरह की दवाइयाँ कर ली, तरह तरह के इलाज करा लिए, एक्सरे करा लिए, नहीं हुई सही वो, मालूम है नहीं हुई वो सही। लेकिन ये एक गाय वाला था, गाय का दूध वूध वो काटते थे, बेचते थे बाबा। तो उन्होंने कहा ले आना, सुबह कर दूँगा सही बिल्कुल। उन्होंने मंगाया था एक डालडा घी एक कटोरी में, गाढ़ा गाढ़ा, और थोड़ी चर्बी, तो डालडा घी मिल गया था। तो क्या हुआ, उसने कुछ काट के मंत्र पड़े और उसने उसको लगाने के लिए दे दिया। दोस्तों विश्वास नहीं मानेंगे, जो महीनों के इलाज में आराम नहीं पड़ा, वो दो दिन के इलाज में आराम पड़ गया और सही हो गया, बिल्कुल सही हो गई उसके बाद। तो ये चीज़ें होती हैं, लेकिन वो क्या है कि वो ले लेके चले गए लोग बाग। सब चीज़ें मैंने बहुत देखी हैं। अब भले ही आखिर में तभी तो कहते हैं ना, आखिर में जो एक शब्द आता है, अब दवा की नहीं दुआ की ज़रूरत है, <laughs> वो इसीलिए आता है। <laughs> जय माता रानी की। कभी भी ध्यान रखिए, कुछ चीज़ें मैं साफ बता दूँ, अगर किसी को सांप काट लेता है तो पहले उसे डॉक्टर को दिखाइए, ना कि इधर उधर, क्योंकि वहाँ पर संभावना सांप काटने पर ऐसा जल्दी इलाज मिलने की संभावना नहीं होती है। क्विक सर्विस वहाँ पर होगी आपकी, क्योंकि वहाँ के तुरंत उसको उपचार रोकथाम कर दिया जाएगा। यदि कुछ संक्रमण हो जाता है शरीर में, कोई जहर फैल जाता है, तो फिर उन बाईगिर ओझाओं को दिखाया जाता है फिर, ठीक है ना। कुछ लोग अंधविश्वास भी कर जाते हैं ज़्यादा, तो वहाँ पर मामला बिगड़ जाता है। हर चीज़ में अंधविश्वास नहीं चलता। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो आँखों देखी चमत्कार होते हैं, वहाँ पर विश्वास भी किया जाता है। मैं कभी भी दोस्तों बताऊँ, मैं कभी भी अंधविश्वास का पक्षधर नहीं हूँ। जब तक मैंने उस चीज़ को आजमा नहीं लिया, मैंने परख नहीं लिया, तब तक मैं मानता नहीं हूँ। अभी भी एक किस्सा मैंने मोबाइल में टीवी पर चल रहा था, देखा था मैंने कि किसी व्यक्ति के पीछे एक नागिन पड़ गई है और वो जाने नाग पड़ गया है, वो जाने कितनी बार उसको डस चुका है, हर जगह जाकर डस चुका है। तो वो दोस्त, वो दोस्तों पूर्व जन्म का प्रारब्ध का खेल है, ध्यान रखना। उसने उस, उसने भी कुछ न कुछ ऐसा प्रारब्ध में किया होगा कि वो इस जन्म में भुगतान दे रहा है। ये घटनाएँ अवश्य होती हैं।
पुनर्जन्म के हज़ारों किस्से भारत में मौजूद हैं और रियल किस्से मौजूद हैं और बिना जान पहचान के इतनी दूरी होने पर भी उसने सबका नाम बता दिया, सब कर दिया, पहचान लिए जा कर के छोटे से बालक ने तो वो बहुत बड़ी बात होती है। याद रखना ही बहुत बड़ी बात होती है किसी चीज़ को इतना। तो सब चीज़ें हैं संसार में। मानो तो देव है, नहीं तो ना मानो तो पत्थर है। बस विश्वास हम फल फलदायकम। जय श्री राम, जय हनुमान जी बाबा की।